हेलो प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सब? गुड मॉर्निंग। उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के जिन बच्चों ने, जिन हमारे भाइयों बहनों ने उसका एग्ज़ाम दिया था और अब वो काफ़ी लंबे समय से रिज़ल्ट का भी इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन इंतज़ार करते करते दुख की घड़ी आ गई। और दुख की घड़ी क्या थी कि आचार संहिता लागू हो गई मध्य प्रदेश के अंदर, यानी कि चुनाव होना है तो आचार संहिता लग गई। अब उनके सपने, जो रिज़ल्ट का इंतज़ार था, वो जो सपना था, वो और सपना उनके दुखों में तब्दील हो गया। लेकिन इसी बीच एक थोड़ी सी खुशी की खबर है, और वो खुशी की खबर ये है कि मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल का रिजल्ट आने की संभावना है, और वो संभावना है इलेक्शन से पहले। वो संभावना कब है? इलेक्शन से पहले। ये हमें थोड़ी सी कुछ अपडेट मिली थी विभाग की तरफ से, ठीक है। तो वो जब हमें अपडेट मिलती है तो लगता है कि यार आप तक उसको शेयर किया जाए, आप तक उसको शेयर किया जाए, क्योंकि सबसे ज़्यादा हक उस कुछ भी अगर न्यूज़ आती है तो उन पर सबसे ज़्यादा हक आपका होता है। तो इसीलिए ये न्यूज़ मैं आप तक शेयर की क्या कि आपका जो रिज़ल्ट है वो इलेक्शन से पहले पूरी तरह आने की संभावना है, आने की संभावना है। हाँ, ये ज़रूर है कि जिस स्पीड से पहले भर्ती को कराया जा रहा था उस स्पीड से अब नहीं हो रही है, क्योंकि पुलिस फोर्स सारा इलेक्शन में लग गया, पुलिस फोर्स, पुलिस अधिकारी सब इलेक्शन में लग गए। अब जैसे सपोज करो अगर पहले सौ पुलिसकर्मी, पुलिस अधिकारी या पुलिस कर्मचारी इस भर्ती को देख रहे थे, अब इस टाइम केवल बीस देख रहे हैं, ठीक है। तो इसी हिसाब से इस भर्ती को प्रोसेसिंग में तो चल रही है, लेकिन स्पीड बहुत कम हो गई है। तो केवल और केवल इसका रिजल्ट ही आने की पूरी पूरी संभावना है कि इलेक्शन से पहले, और इलेक्शन के बाद क्या होगा, इलेक्शन के बाद आपका फिजिकल कराया जाएगा इसका, ठीक है। हाँ, अब उन बच्चों के लिए जो बच्चे ये कहते हैं कि साहब अभी तो आ, ये वाला हमारा जो पेपर हुआ था उसका रिजल्ट नहीं आया, उसका नहीं आया, मध्य प्रदेश में उसका रिजल्ट नहीं आया, तो एक उनके लिए मैं एक बात बता दूं, ये पुलिस की भर्ती है, आपका अगर कोई भी रिजल्ट पेंडिंग है तो इससे इसका कोई मतलब नहीं है। किसी भी भर्ती का पुलिस की भर्ती से कोई लेना देना नहीं है। ये विभाग के, ये पुलिस विभाग के ऊपर है, ये भर्ती बोर्ड के ऊपर है कि वो किसका रिजल्ट कब निकाले। जैसे पटवारी का हुआ था वो पेंडिंग है क्योंकि उस पर केस डला हुआ है, उसकी जांच चल रही है। तो ऐसा नहीं है कि उसकी जांच चल रही है तो इसके वजह से इस आ, ये पुलिस की भर्ती को भी पेंडिंग में डाला जाए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो भर्ती फेयर होती है वो कंटिन्यू चलती रहती है। जहाँ थोड़ा सा दाग होता है या कुछ खामियाँ आती हैं, कुछ समस्या आती है, तो उनको थोड़ा पेंडिंग में डाल दिया जाता है। लेकिन इस इस भर्ती में कोई किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है और ये कंटिन्यू चल रही है आपकी, थोड़ी कम स्पीड से है लेकिन प्रोसेसिंग इसकी चल रही है, ठीक। अब उन बच्चों के लिए थोड़ा सा मैं कहना चाहूँगा, जो बच्चे ये सोच के बैठ गए कि मध्य प्रदेश के अंदर आचार संहिता लग गई, इलेक्शन आने वाला है, इलेक्शन चल रहा है और भर्ती बहुत ही बुरी तरह पेंडिंग में डल गई, तो मैं उन बच्चों के लिए कह रहा हूँ बिल्कुल संभल जाएं, ऐसी गलती ना करें, ऐसा दिमाग में बिल्कुल गलत ये चीज़ नहीं लेकर आएँ। क्यों नहीं लेकर आएँ? क्योंकि आपका रिजल्ट तो आ जाएगा, संभावना पूरी पूरी कि आपके इलेक्शन से पहले रिजल्ट आ जाएगा और इलेक्शन के तत्काल बाद आपके फिजिकल भी करा दिए जाएंगे, ये भी आप दिमाग में रख लें।
ये भी आप दिमाग में रख लें, क्योंकि पुलिस फोर्स ही ऐसी होती है जो देखो भर्ती निकलना मुश्किल होता है, भर्ती निकलना मुश्किल होता है, लेकिन उसको प्रोसेसिंग में जब चलती है, जब हो जाती है तो उसको करा दिया जाता है, उसको पेंडिंग डालने से कोई मतलब नहीं है। लेकिन अगर मैं बात यूपी की करता हूँ या कहीं करता हूँ तो वहाँ पाँच छः सात साल वो नॉर्मल चीज़ है, वहाँ इतना लग जाता है। लेकिन मध्य प्रदेश में बिल्कुल ऐसा नहीं होता, यहाँ बहुत फास्ट तरीके से प्रोसेसिंग होती है भर्ती की, क्योंकि मैं पिछली कई भर्ती में देख चुका हूँ, तो उसी हिसाब से इसमें चलता है। तो ये गलती बिल्कुल ना करें और अपना फिजिकल बिल्कुल डेली का इसे फिजिकल अपने बनाएं, ग्राउंड जाएं, डेली तैयारी करें, क्योंकि आपके फिजिकल में हंड्रेड मार्क्स हैं, चालीस नंबर रेस के हैं, तीस नंबर लॉन्ग जंप के हैं और गोला फेंक के हैं तीस नंबर, ठीक है। तो हंड्रेड में से कम से कम एट्टी प्लस यानी कि अस्सी प्लस का आप स्कोर के लेकर चलें, मानकर चलें, पूरी तरह करने की कोशिश करें, क्योंकि जिनका एट्टी प्लस होगा उन्हीं का मेरिट में नाम देखने के लिए मिलेगा। बहुत सारे बच्चे इसमें आएंगे, बहुत सारे बच्चे पास होकर इसमें आएंगे, ठीक है। और बाजी कौन मारेगा? बाजी वो मारेगा, सक्सेस वो होगा इसमें, मेरिट में नाम उनका आएगा जो अस्सी प्लस में अपना टारगेट लेकर चल रहे हैं और अस्सी प्लस का फिजिकल करेंगे। ये मेरी बात आज नोट करके लिख लें, मेरी बात ये नोट करके लिख रहे कि नंबर <coughs> उन्हीं का आएगा जिनका अस्सी प्लस में फिजिकल होगा। और ज़्यादातर एक चीज़ और बुरी मानने वाली इसमें कोई बात नहीं है, अदर स्टेट इसमें सबसे ज़्यादा आएगा। अदर स्टेट सबसे ज़्यादा क्यों आएगा? क्योंकि उनका फिजिकल अच्छा होता है, फिजिकल उनका अच्छा होता है। मैं नहीं कह रहा कि मध्य प्रदेश फिजिकल नहीं है, मध्य प्रदेश के बच्चों का भी फिजिकल है, लेकिन अगर मार्क्स की मैं बात करता हूं तो मार्क्स लाने में अदर स्टेट वाले ज़्यादा। तो तैयारी करें, बिल्कुल भी ढील ना दें, बिल्कुल भी ढील ना दें, एक भी दिन का गैप नहीं दें। अगर आप एक टाइम जा रहे हैं तो कोशिश करें कि आप दोनों टाइम फिजिकल की तैयारी करें, लेकिन ऐसा ना हो कि एक दिन में एक टाइम भी ना जाए, एक टाइम तो बिल्कुल जाए, ठीक है।